नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Bihari Nonstopnews में। Bihar की 10 प्रमुख बड़ी खबरें सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और वीडियो अगर अच्छी लगे तो एक लाइक अवश्य करें। तो खबरों को विस्तार से जानने से पहले एक नजर हेडलाइंस पर। नर्स की बहाली के लिए उमड़ी हजारों की भीड़, किसी ने धक्का मुक्की की तो कोई चक्कर खाकर गिर पड़ा। सिर्फ तीन महीने के लिए मिल रही है नौकरी। Bihar में पंद्रह जून तक साढ़े तीन लाख मैट्रिक टन गेहूं खरीदारी का लक्ष्य, सीएम नीतीश बोले अगले साल और बढ़ेगा उत्पादन। vaccine लेना पहले से होगा आसान, ऑन स्पॉट रजिस्ट्रेशन के बाद तुरंत लगेगा टीका। बदलते मौसम के साथ Bihar में वज्रपात फिर बनी आफत, मानसून से पहले बड़ी अप्रिय घटनाएं, रहे सचेत। Bihar के सभी जिलों में कोरोना आंकड़े आए 50 के नीचे, आधी फीसदी के करीब हुआ राज्य का संक्रमण दर। Bihar में ब्लैक फंगस से तीन और मरीजों की मौत, चौदह नए मरीज भर्ती। Bihar में बच्चों की तस्करी पर लगेगी लगाम, नहीं करा सकेंगे बाल श्रम, अब चिप लगे कार्ड से होगी निगरानी। उच्च शिक्षा के क्षेत्र में Bihar की बेटियों ने ऊंची लगाई छलांग, जानिए मंत्री संजय झा ने क्या बताया कारण। Bihar के सभी कॉलेजों में होंगे रोड सेफ्टी एम्बेसडर, परिवहन विभाग ने बनाया खाका। कोरोना काल में श्रमिकों को रोजगार देने में Bihar में सबसे आगे रहा Gaya जिला, प्रतिदिन अट्ठासी हजार तीन सौ बत्तीस रोजगार कराया मुहैया। कोरोना काल में पूरे Bihar में बेरोजगारी का आलम क्या है, यह नज़ारा कैमूर में देखने को मिला। कैमूर जिले में एएनएम की बहाली के लिए Bihar के कोने-कोने से हजारों की संख्या में लोग भभुआ सदर अस्पताल पहुंचकर सुबह से ही धक्का मुक्की करने लगे। नर्सों की बहाली कॉन्ट्रैक्ट पर मात्र तीन महीने के लिए की जा रही है और इस नौकरी को पाने के लिए अभ्यर्थी मारामारी और धक्का मुक्की पर उतर गई। भभुआ सदर अस्पताल में नर्स की बहाली में हिस्सा लेने पहुंची हजारों महिला ने कोरोना गाइडलाइन की जमकर धज्जियां उड़ाई। कुछ पुलिस वाले इस भीड़ में पहुंचे तो जरूर, लेकिन हालात देखकर वह भी वहां से नौ दो ग्यारह होने में ही भलाई समझे। हजारों की संख्या में महिलाएं हाथों में आवेदन लेकर सिविल सर्जन कार्यालय के पास खड़ी रही। एएनएम की बहाली के लिए आई महिलाएं और उनके परिजनों ने बताया कि सरकार कोरोना से बचाव को लेकर एएनएम की बहाली तीन महीने के लिए कर रही है। वैसे हालात में सदर अस्पताल भभुआ में हजारों लोग उमड़ पड़े हैं। प्रशासन ने इसके लिए पहले से कोई इंतजाम नहीं कर रखा है। सुबह से उमस भरी गर्मी में खड़ा रहने के कारण कई महिलाएं बेहोश भी हो गई। महिलाओं का कहना था कि सदर अस्पताल को चाहिए था कि बहाली प्रक्रिया अगर करनी ही थी तो उसमें मुकम्मल व्यवस्था यहां पर करना चाहिए था। लाइन में लगकर सभी लोग बारी-बारी से आते और अपना फॉर्म जमा कर चले जाते या फिर ऑनलाइन व्यवस्था फॉर्म जमा करने की करते और साथ ही उनके इंटरव्यू लेने की व्यवस्था रखनी चाहिए थी। लेकिन इन सारी व्यवस्थाओं के लिए सदर अस्पताल प्रशासन जिम्मेदार है। ऐसी स्थिति में कोरोना का संक्रमण भी तेज हो सकता है। बताया जा रहा है कि कई महिलाएं अपने छोटे-छोटे बच्चों को लेकर भी साथ आई थी।
शनिवार को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से गेहूं अधिप्राप्ति की अद्यतन स्थिति को लेकर समीक्षा बैठक की। मीटिंग में सहकारिता विभाग के सचिव वंदना प्रेयसी ने गेहूं अधिप्राप्ति के संबंध में एक प्रस्तुतिकरण दिया। प्रेजेंटेशन में उन्होंने जिलावार गेहूं अधिप्राप्ति के अद्यतन स्थिति, गेहूं बेचने वाले किसानों की संख्या, पेमेंट की स्थिति आदि की जानकारी दी। समीक्षा के दौरान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि वर्ष 2008 में कृषि रोडमैप की शुरुआत की गई, जिसमें फसलों के उत्पादन और उत्पादकता को बढ़ाने के लिए कई कदम उठाए गए। राज्य में धान, गेहूं सहित कई फसलों की उत्पादन एवं उत्पादकता दोनों बढ़ी है। पहले राज्य में किसी फसल अधिप्राप्ति की कोई व्यवस्था नहीं थी। हम लोगों ने इसके लिए योजनाबद्ध ढंग से काम किया है। उसका परिणाम है कि इस वर्ष 35 लाख मैट्रिक टन धान अधिप्राप्ति हुई है और 15 जून तक तीन लाख पचास हजार मैट्रिक टन गेहूं अधिप्राप्ति हो जाएगी। यह Bihar के लिए एक बड़ी उपलब्धि है। उन्होंने कहा कि किसानों के बीच इस बात को प्रचारित करें कि राज्य सरकार अधिक से अधिक अधिप्राप्ति करना चाहती है ताकि इसका लाभ उन्हें मिले। राजधानी पटना में टीके का टोटा खत्म करते हुए जिला प्रशासन ने अब एक बड़ा फैसला किया है। जिला प्रशासन ने फैसला किया है कि अब पटना के सभी टीकाकरण केंद्रों पर ऑन स्पॉट रजिस्ट्रेशन के बाद vaccine की सुविधा उपलब्ध होगी। अगले दो दिनों में सभी टीकाकरण केंद्रों पर यह व्यवस्था लागू कर दी जाएगी। फिलहाल पटना के पांच टीकाकरण केंद्र पर यह सुविधा उपलब्ध है, लेकिन आगे आने वाले दिनों में राजधानी के पैंतीस वैक्सीनेशन सेंटर पर यह व्यवस्था शुरू हो जाएगी। स्वास्थ्य विभाग और जिला प्रशासन के अधिकारियों के मुताबिक टीकाकरण की रफ्तार तेज करने के लिए यह नई व्यवस्था शुरू की जाएगी। ऑन स्पॉट रजिस्ट्रेशन और टीकाकरण की व्यवस्था लागू होने से ज्यादा वैक्सीनेशन हो पाएगा। उम्मीद जताई जा रही है कि सोमवार से यह नई व्यवस्था पटना के सभी शहरी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों समेत अन्य वैक्सीनेशन सेंटर पर लागू हो जाएगी। इतना ही नहीं, ग्रामीण इलाकों के प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र, अनुमंडलीय अस्पताल और रेफरल अस्पतालों में भी ऐसी व्यवस्था आगे आने वाले दिनों में शुरू होगी। इसकी खास बात यह है कि इसका फायदा सबसे ज्यादा युवा वर्ग को मिलेगा। फिलहाल रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाने और स्लॉट बुकिंग नहीं हो पाने के कारण उन्हें टीका लेने में परेशानी हो रही है। Bihar में मौसम का कहर एक बार फिर जारी है। मानसून से पहले वज्रपात अब प्रदेश में आफत का कारण बन गई है। शुक्रवार को कई अप्रिय घटनाओं ने इसे लेकर एक संकेत भी दिए हैं। दरअसल सूबे में मानसून ने अभी प्रवेश नहीं किया है। प्री मानसून की बारिश ने लोगों को गर्मी से राहत तो दे दी है, लेकिन कई जगहों पर ठनका गिरने के कारण शुक्रवार को सात लोगों की जान चली गई है। वहीं राज्य में अगले अड़तालीस घंटों तक वज्रपात की आशंका देखते हुए मौसम विभाग ने लोगों को सचेत भी किया है। Bihar में पिछले साल मानसून के दौरान कई जगहों पर लगातार वज्रपात की घटनाएं घटी थी। इसकी चपेट में आकर अनेकों लोगों की मौतें हुई थी। वहीं आलम इस साल भी देखने को मिल रहा है। मानसून आने के ठीक पहले ठनका गिरने के कारण लोगों की मौतें शुरू हो चुकी है। फतुहा में सबसे अधिक हताहत देखने को मिला है, जहां शुक्रवार को चार मौतें हुई है। वहीं khagaria और vaishali जिला मिलाकर कुल सात मौतें Bihar में वज्रपात के कारण हुई है।
Bihar में लंबे अरसे के बाद शुक्रवार को सभी जिलों में नए कोरोना पॉजिटिव की संख्या 50 से कम रही। इनमें से 27 जिलों में तो 20 से भी कम नए केस पाए गए। हालांकि दो दिन बाद राज्य के सभी जिलों में फिर से नए पॉजिटिव पाए गए। राजधानी पटना में सर्वाधिक 45 और गोपालगंज में 42 नए पॉजिटिव पाए गए। पिछले 24 घंटे में पूरे राज्य में कुल एक लाख दस हजार एक सौ उन्नीस सैंपलों की जांच की गई, जिनमें सिर्फ पाँच सौ छियासठ पॉजिटिव पाए गए। इस तरह संक्रमण दर घटकर जीरो दशमलव इक्यावन प्रतिशत रह गई है। वहीं मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने शनिवार को कहा कि राज्य में अगले छह महीने में छह करोड़ लोगों को कोरोना का टीका लगाया जाना है। अब तक एक करोड़ तीस लाख लोगों को टीकाकरण हो चुका है। मुख्यमंत्री आवास स्थित संकल्प में स्वास्थ्य विभाग की समीक्षा के क्रम में सीएम ने कहा कि कोरोना का टीका लगाने के लिए सभी लोगों को प्रेरित करना है, उन्हें जानकारी देना है कि टीका जीवन रक्षा के लिए जरूरी है। लोग स्वयं और अपने परिवार के अन्य सदस्यों को भी टीका लगवाएं, साथ ही पड़ोसियों को भी टीका लगवाने के लिए प्रेरित करें। कोरोना के बाद शहर में ब्लैक फंगस से मरने वाले मरीजों का सिलसिला जारी है। शुक्रवार को आईजीआईएमएस में दो और पटना एम्स में एक मरीज की मौत ब्लैक फंगस से हो गई है। डॉक्टरों के मुताबिक तीनों मरीज कोरोना पॉजिटिव थे और निगेटिव होने के बाद उन्हें फंगस की गिरफ्त में आए थे। फंगस मुंह से होते हुए ब्रेन तक जा पहुंचा था। साथ ही आईजीआईएमएस में तीन, पीएमसीएच में तीन और पटना एम्स में आठ ब्लैक फंगस के मरीजों को भर्ती किया गया है। पीएमसीएच में उनतीस फंगस के मरीज है। आईजीआईएमएस में एक सौ चौदह मरीजों का इलाज जारी है। पीएमसीएच, आईजीआईएमएस व एम्स में मिलाकर कुल सत्रह मरीजों का ऑपरेशन किया गया। पटना मेडिकल कॉलेज अस्पताल में अब जल्द ही एंडोस्कोपी तकनीक से ब्लैक फंगस के मरीजों की सर्जरी की जाएगी। अस्पताल के अधीक्षक डॉक्टर आईएएस ठाकुर ने मशीन खरीदने के लिए आदेश जारी कर दिया है। Bihar में बच्चों की तस्करी और बाल श्रम पर अब सरकार लगाम लगाने की योजना बना रही है। बच्चों को श्रम से बचाने के लिए अब नई योजना पर काम किया जा रहा है। अब कार्ड के जरिए बच्चों की तस्करी पर भी निगरानी रखी जाएगी। बच्चों को मजदूरों पर लगाने से बचाने के लिए चाइल्ड फ्रेंड कार्ड बनाया जाएगा। बच्चों की ट्रैफिकिंग पर इस कार्ड के जरिए लगाम लगाया जा सकता है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार Bihar में श्रम संसाधन विभाग, शिक्षा विभाग और समाज कल्याण विभाग मिलकर इस योजना पर काम करेगा। कार्ड को लेकर अभी तैयारी चल रही है। इसे काम करने के तरीके को लेकर सरकारी व गैर सरकारी संस्थान से बातचीत भी जारी है। Bihar में बाल श्रम का मामला तेजी से बढ़ा है। मीडिया रिपोर्ट में एक अनुमान के मुताबिक अभी साढ़े चार लाख से अधिक बाल श्रमिक Bihar में हैं। राज्य के सूचना एवं जनसंपर्क सह जल संसाधन मंत्री संजय कुमार झा ने शनिवार को कहा है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के कुशल नेतृत्व में Bihar ने उच्च शिक्षा के क्षेत्र में शानदार प्रगति की है। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय द्वारा गुरुवार को जारी report All India Survey on Higher Education 2019-20 ने Bihar की प्रगति पर अपनी मुहर लगाई है। मंत्री संजय कुमार झा ने कहा है कि 2005 से पहले Bihar के कॉलेजों में लड़कियों की संख्या बेहद कम होती थी। उस दौर को जाने वाले लोगों को यह नया तथ्य हैरान कर सकता है कि अब स्नातकोत्तर पाठ्यक्रमों में छात्रों और छात्राओं की संख्या के बीच बहुत कम अंतर रह गया है। ए I S H ई के मुताबिक सत्र 2019-20 में Bihar में स्नातकोत्तर पाठ्यक्रमों में कुल एक लाख बीस हजार नौ सौ इकतालीस विद्यार्थी नामांकित थे, जिनमें इकसठ हजार दो सौ सतासी छात्र जबकि उनसठ हजार छः सौ चौवन छात्राएं थीं। पिछले पाँच वर्षों के दौरान स्नातकोत्तर पाठ्यक्रमों में भी छात्रों और छात्राओं की संख्या के बीच अंतर लगातार कम हुआ है। मंत्री संजय झा ने कहा कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने जब सत्ता संभाली थी तो राज्य में ज्यादातर लड़कियां हाई स्कूल पहुंचने से पहले ही पढ़ाई छोड़ देती थी। नीतीश कुमार ने साइकिल और पोशाक जैसी क्रांतिकारी योजना की शुरुआत की, जिससे मैट्रिक परीक्षाओं में लड़कों और लड़कियों की संख्या का फासला लगातार कम होने लगा। फिर उन्होंने मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना के तहत इंटर और ग्रेजुएशन पास करने वाली छात्राओं को नगद प्रोत्साहन राशि देने की शुरुआत की। इससे कॉलेजों के साथ साथ प्रतियोगी परीक्षाओं में भी लड़कियां अपनी प्रतिभा का लोहा मनवाने लगी। अब स्नातकोत्तर पाठ्यक्रमों में लड़कों और लड़कियों की संख्या के बीच अंतर काफी कम रह गया है। राज्य के सभी कॉलेजों में सड़क सुरक्षा एम्बेसडर होंगे जो युवाओं को लहरिया कट से बचने की नसीहत देंगे। परिवहन विभाग ने राज्य में हो रही दुर्घटनाओं में युवाओं को मौत को देखते हुए यह निर्णय लिया है। अभी पायलट प्रोजेक्ट के तहत कुछ कॉलेजों में एम्बेसडर का चयन हुआ है, लेकिन विभाग शत प्रतिशत इसे सुनिश्चित करने में लग गया है। इस काम में शिक्षा विभाग की भी सहायता ली जाएगी। दरअसल राज्य में हो रही सड़क दुर्घटनाओं में युवाओं के मौत की संख्या सबसे अधिक होती है। विशेषकर दो पहिया वाहन चालकों में आधे से अधिक युवा ही होते हैं। घर के युवा सदस्यों के असमय इस दुनिया में जाने का गम किसी परिवार को न मिले, परिवहन विभाग इस कवायद में जुटा है। युवाओं की सबसे अधिक भागीदारी कॉलेज में होती है, इसलिए विभाग ने हर कॉलेज में सड़क सुरक्षा एम्बेसडर बनाने का निर्णय लिया है। यह एम्बेसडर के रूप में चुने जाने वाले युवा न केवल अपने आसपास या क्लास में बल्कि समाज में भी युवाओं को सड़क दुर्घटना के प्रति जागृत करते नजर आएंगे। कोरोना काल में Gaya जिले के 332 ग्राम पंचायतों में से 331 में मनरेगा के तहत श्रमिकों को रोजगार मुहैया कराया जा रहा है। इसके तहत जॉब कार्डधारी श्रमिकों को प्रतिदिन अट्ठासी हजार तीन सौ बत्तीस रोजगार मुहैया कराया जा रहा है, जो पूरे राज्य में सबसे ज्यादा है। जिले में 9114 योजनाओं में काम चल रही है। इसमें जल जीवन हरियाली के तहत आहर, तालाब, पोखर, पइन, चेकडैम, नए जल स्रोत, आहार रिचार्ज बोर, पौधारोपण, निजी क्षेत्र की योजनाएं शामिल है। पौधारोपण अंतर्गत वित्तीय वर्ष 2021-22 में प्रति ग्राम पंचायत बत्तीस सौ पौधे लगाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। इस वर्ष कुल 11 लाख पौधारोपण का लक्ष्य तय है। आगामी 15 जून से 9 अगस्त तक कुल 2756 योजनाओं को पूर्ण कर लिया जाएगा। प्रत्येक कार्यस्थल को चिन्हित करने के बाद गड्ढे की खुदाई कर उसकी तैयारी की जा रही है। इसमें पीपल के पैंसठ हजार पौधे लगाए जाएंगे। तो आज के सुर्खियों में बस इतना ही। Bihar से जुड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथ ही साथ अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर जरूर करें। धन्यवाद।